अलाम वालेकुम मैं जमीर आमर टीचर बीपियास गुमल जबडी आज तीसरी जमात के बच्चों को इन्वाइर्मेंट साइंस का चैप्टर नमबर पांच पढ़ाएंगे फूडस वी इट प्यारे बच्चों अब जानते हो कि फूडस हमारी गजा जो हम खाते हैं हम रोज मरा की गजा जो खाते हैं आज हम उसी के बारे में पढ़ेंगे कि हम क्या चीज़ खाते हैं रात को क्या खाते हैं सुबर को क्या खाते हैं और दिन को क्या खाते हैं प्यारे बच्चों यहां पे किताब में लिखा हुआ है लास्ट नाइट I had चपाती एंड पनीर यह नहीं कि हम आपसे ही बुचेंगे कि आपने आज रात को क्या चीज खाई आपके गार में क्या चीज बनी हुई थी यह पहला वाला बच्चा बो रहा है लास्ट नाइट कल की रात को हमने चपाती और पनीर खाई आई कुकिड दाल एंड राइस अब इसकी माँ बौद रही है कि मैंने दाल और चावल पकाए थे येस्टरड़े नो फूड वास कुकिड इन माई हाउस दूसरा बच्चा कोई बोर रहा है कि येस्टरड़े को हमारे घर में कोई भी खाना नहीं पका हुआ था अब इस तरह से हम हर एक से एके करके सवाल पूछते हैं आई वांट टू दा गुर्दवारा आई वेंट टू दा गुर्दवारा विद माई ग्रेंड मदर फार दा लांगर फार दा लांगर ये बच्चा बोल रहा है ये शिख कुमुनिटी से बच्चा है ये बोल रहा है मैं अपनी माँ के साथ अपनी दादी माँ के साथ गुर्दवारा गया हुआ था अमी कोकेड चिकन और राइस विच आई एट अमी ने चिकन और राइस पकाया था जो मैंने खाया माई मदर कुकेड फिश आई एट लाश्ट आफ इट मेरी माने मच्हलियां पकाई थी मैंने उनको खाया माई मादर मेड एन ओमलेट फॉर मी तो ये वज़िव हो रहा है कि मेरी मान ने ओमलेट बनाया था मेरी माने एक ओमलेट बनाया था यानि हम आपसे ये भी जानेंगे कि आपके घर में तो कुछ खाना पका हुआ था वो खाना क्या क्या था आप उसके बारे में पूरी तरह से जानते हैं अब हम आगे देखेंगे तो आप इदर लिख सकते हैं हम आपसे पूछेंगे कि आपने कल क्या खाया था इसमें लिख सकते हो कि आपने कल क्या खाना खाया था जैसे कोई आजू बोलेगा कि मैंने राइस खाए आ राइस चपाती है दूसरा कोई बोलता है हम ने जी मीट खाया मीट जो दूसरा बोलता है कोई बोल रहा है पनीर पनीर खाया आप यह जो भी खाने आप खा रहे हो हर दिन खा रहे हो इनको अपनी कापी के ऊपर लिखो आप अपने मां-बाप से यह भी पूछेंगे के काल हमें क्या खाना था जो कुछ भी आपने खाया है आप उसकी एक कापी बे लिस्ट बना दीजिए आप